नमस्कार, स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और हम अपनी इस वीडियो के अंदर चर्चा करने वाले हैं कि चीन जो है पैंगोंग झील के ऊपर एक ब्रिज बना रहा है। अब इस ब्रिज के बन जाने से चीन को क्या-क्या फायदा होने वाला है और भारत के लिए क्या ये चिंता की बात है और भारत इसके काउंटर में क्या कर रहा है, इन सब चीजों को हम इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं। चलिए, ओके, जो ये झील के ऊपर अपना ये जो ब्रिज बना रहा है चीन, पैंगोंग के ऊपर, पैंगोंग झील के ऊपर जो नया ब्रिज बना रहा है, इससे क्या होगा आपको ये अभी बताऊंगा कि झील के उत्तर और दक्षिण किनारों के बीच में ये एक जो है वो इन दोनों को जोड़ने के लिए एक झील यहाँ पर ब्रिज का निर्माण कर रहे हैं। अब यहाँ पर अगर ये ब्रिज बन जाता है तो जो चीन की जो सेना है वो जल्दी से जल्दी LAC यानी Line of Actual Control के पास जल्दी से जल्दी तैनात की जाएगी, इनको स्पीड मिल जाएगी यहाँ पर पहुंचने के लिए। अब आपको बता दें कि भारत में, भारत का जो ऑक्यूपाइड एक तरीके का जो क्षेत्र है वो चीन के पास है, अक्साई चीन जिसको बोलते हैं, यहाँ पर इसने अपना कब्जा कर रखा है, जो है तो भारत के, भारत का ही, लेकिन चीन ने अपने अंडर ले रखा है। और यहीं पर ही Pangong Tso झील है और यहाँ पर जैसे वास्तविक एक, वास्तविक नियंत्रण रेखा यानी LAC बना रखी है, वहां ये अपना एक ब्रिज बना रहा है। खैर, अभी ये अकेला ऐसा ही काम नहीं किया चीन ने कि इससे पहले चीन ने भी बहुत सारे काम कर दिए हैं। जैसे 1 जनवरी 2022 को एक भूमि सीमाओं पर चीन का नया कानून आया था, जिसके चलते इसने जो अरुणाचल प्रदेश में भारत के जो क्षेत्र हैं उन क्षेत्रों के नाम अपने यहाँ पर कह दिया कि मैं अब इन क्षेत्रों का अपना मानता हूं और इनका नाम मैं कन्वर्ट कर रहा हूं। खैर, ये तो अपनी चीजें करता ही आ रहा है अपने देश के अंदर दूसरों को बताने के लिए ये जो चीजें है वो हमारी है। और भारत इसके प्रति क्या कर रहा है, भारत ने भी अपनी इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत किया है। 2021 में ब्रो यानी बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने 100 से अधिक परियोजनाओं को पूरा कर लिया है, जे जो है वो चीन के साथ सीमा साझा करते हैं। यहाँ पर 100 से अधिक परियोजनाओं को इन्होंने बॉर्डर रोड, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने इसने पूरा किया है। खैर, अभी आपको मैप के थ्रू इन चीजों को समझा देता हूँ। देखिए, ये जो Pangong Tso झील है इसकी जो लेंथ है वो तकरीबन क्या हो रहा है, अरे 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 ये जो, जो ये झील है यहाँ से लेकर यहाँ तक, यहाँ तक ये जो झील है ये 135 किलोमीटर इसकी लेंथ है, जिसका 2/3 हिस्सा तो चीन के पास है, यानी भारत के पास कितना है, 1/3 हिस्सा है। और यहाँ पर आप ये देख पा रहे हो ना ये बॉक्स में, यहाँ पर ये एक ब्रिज का निर्माण चल रहा है। क्लियर, ये सैटेलाइट के थ्रू ली हुई इमेज है और इसी से पता चला है कि चीन जो है यहाँ पर एक ब्रिज बना रहा है। खैर, इसके ऊपर जाने से पहले आप लोगों को जो north और साउथ, दक्षिण और उत्तर की चीजें आई थी वो चीजें समझा देता हूँ। खैर, यहाँ पर ये अक्साई चीन हो गया। अक्साई चीन के ऊपर यहाँ पर देखिए Line of Actual Control है और यहाँ पर 8 फिंगर है। 8 फिंगर क्या होती है कि जो समुद्र होता है ना, समुद्र के अंदर एक तरीके जो, जो पहाड़ की ऐसे जो बाहर फिंगर के तरीके से निकली हुई कह सकते हैं कि एरिया होता है, उसी को फिंगर्स कहा जाता है। ये जो 4 फिंगर यहाँ होगी और ये 5 6 7 और 8, 8 फिंगर यहाँ होगी। भारत जो कहता है कि भारत ये कहता है कि जो हमारा जो एरिया है वो 8 फिंगर तक है, लेकिन चीन कहता है कि हमारा जो एरिया है वो 4 फिंगर तक है। एक्चुअल में तो 2 फिंगर तक ही दावा करते हैं। लेकिन ये जो क्षेत्र यहाँ पर जो ये काल्पनिक जो एक रेखा खींच रखी है ना भारत ने, और यहाँ पर Line of Actual Control है, इन दोनों ये बफर जोन है, यहाँ पर कोई भी नहीं आता।
ना चीन की सेना आती है ना भारत की सेना आती है, एक तरीके का बिल्कुल खाली पड़ा इलाका है यहाँ पर। तो क्या होता है कि आपको पता है कि 2020 में जो आ, काम हुआ था, जो चीन की सेना अंदर आ गई थी, वो एक्चुअल में यहाँ आ गई थी। तब यहाँ पर भारत की सेना यहाँ पर एंटर की थी, इनको वापस भगाया था, तो यहाँ यहाँ पर लड़ाई हुई थी, तो यहाँ दोनों सेनाओं के बीच में तो यहाँ से वापस भेजा भेजा गया था। तो आपने न्यूज़ में सुना हो कि चीन की सेना भारत की भारतीय सीमा के अंदर आ गई। एक्चुअल में वो यहाँ से आ जाती है और यहाँ से इनको फिर वापस खदेड़ा जाता है। क्लियर। तो यहाँ से जो एक तरीके का मतभेद है या फिर कहीं जो विवादित क्षेत्र है वो ये है, चीन जो अपना है एरिया वो इस चार फिंगर तक या कहीं वो दो फिंगर तक बताता है, लेकिन भारत कहता है कि हमारा जो एरिया है वो फिंगर एट तक है। और ये जो अभी फिलहाल यहाँ पर कोई भी सेना नहीं है इन यहाँ पर इस क्षेत्र के अंदर, इसलिए इसको बफर जोन कहा जाता है। यहाँ पर ना तो पेट्रोलिंग कर सकती है चीन की सेना, लेकिन भारत की सेना यहाँ पर आती रहती है। क्लियर हुआ। ये हो गया डिस्प्यूटेड एरिया, जैसे मैंने आप लोगों को बताया, इसको बफर जोन कहा जाता है, एट फिंगर तक और ये रहा फोर फिंगर तक, इन दोनों के बीच का डिस्प्यूटेड एरिया कहा जाता है। क्लियर यहाँ पे। अब समझो जरा, यहाँ पर इस जैसे आपने दिशाओं के नाम सुने कि ऊपर की तरफ नॉर्थ होता है, नीचे की तरफ साउथ होता है, ये ईस्ट होता है, ये वेस्ट होता है। यहाँ पर ही क्या होता है कि इसके इस झील के ऊपर ये वाला हिस्सा जो है ये नॉर्थ है, ये साउथ है यहाँ पर। क्लियर, नॉर्थ बैंक कहते हैं इसको, साउथ बैंक कहते हैं। इस चीज को समझा रहा हूँ क्योंकि आगे चलकर हमें इसकी जरूरत पड़ने वाली है। खैर अब समझिए जरा क्या हो रहा है। ये जो नॉर्थ और साउथ हो गया ना आपने, इस नॉर्थ के हिस्से में यहां पर यहां पर 20 किलोमीटर, लगभग 20 किलोमीटर आगे चलकर यहां पर चीन जो है ब्रिज का निर्माण कर रहा है इन दोनों चीजों को जोड़ने के लिए, यहां से इस एरिया को और इस एरिया को जोड़ने के लिए। क्यों कर रहा है? इस एरिया को इसलिए जोड़ा जा रहा है क्योंकि यहां पर एक खुरनोक फोर्ट है, ठीक है, खुरनोक फोर्ट है जो चीन का है। एक्चुअल में ये चीन ने 1958 में भारत के पास हुआ करता था, चीन ने अपना अधिकार जता लिया था यहाँ पे। तो ये जो एरिया जो है खुरनोक फोर्ट है, यहाँ से लेकर यहाँ तक जो चीन अपना चीन का जो एक बेस कैंप है रुडोक, रुडोक के एक जो बेस कैंप है यहाँ से लेकर अगर यहाँ से वो कवर करवे कवर करे तो ये ब्रिज क्यों बनाया गया है? इस ब्रिज से बनने से पहले जो एक पुराना जो रास्ता हुआ करता था वो ऐसे हुआ करता था। तो यहाँ से लगभग 180 किलोमीटर का जो ये एरिया है जो वो लूप को कम करने वाला है, इसको लूप को कम कर देगा। 180 किलोमीटर का जो लूप का एरिया पड़ रहा है लगभग इसको 50 से 40 किलोमीटर तक कम कर देगा। पहले इसको 200 किलोमीटर कहा गया कि 200 किलोमीटर कम कर देगा। जो अब नया रास्ता है कि एक्चुअल में तो यहाँ पर है जो ये कुर्नोक फोर्ट है, अब यहाँ पर ब्रिज बन जाएगा तो यहाँ जो सेना है वो तुरंत की तुरंत ये जो नया रास्ता ये बन के आ जाएगा। अब यहाँ पर जो मेन बेस कैंप है चीन का, अपनी जो सेना को वो तुरंत यहाँ भेज पाएगा। 2020 में जो मुठभेड़ हुई थी दोनों सेनाओं के बीच में, जो चीन को अपनी सेना भेजने में यहाँ पे देरी हो गई थी वो इसी कारण हो गई थी क्योंकि वो यहाँ पर घूम के आना पड़ गया था। उनके पास अगर ये रूट होता वो तो जल्दी पहुंच जाते। तो ये करके यहाँ पर अपना एक नया पुल बनाया है इन्होंने। क्लियर हुआ? अब समझो जरा, 2020 के अंदर जो सेना के बीच में जो मुठभेड़ हुई थी उसके बाद वहां पर बहुत तेजी से इंफ्रास्ट्रक्चर में काफ़ी ज़्यादा काम किया गया है। वहां पर नई नई चीज़ों का निर्माण, जैसे कि सीमा में सड़कों का निर्माण हुआ, पुलों का निर्माण हुआ, लैंडिंग स्ट्रिप्स हो गई, इनका निर्माण किया जा रहा है। देखिए अगस्त 2020 में भारत ने Pangong Tso झील के जो दक्षिण तट, मैंने आप लोगों ने बताया ना जो दक्षिण तट में है, देखिए जो ये दक्षिण तट है, ये रहा साउथ बैंक, ये जो साउथ बैंक है ये दक्षिण तट में Kailash Range में खाली पड़ी ऊंचाइयों पर अपना कब्जा कर लिया था चीन को पीछे हटाकर। अब जो यहाँ पर इन्होंने कब्जा किया भारत ने, तो इससे क्या हुआ, भारत को एक स्ट्रेटेजिकल पोजीशन मिल गई। मागर हिल, गुरुंग हिल, रेजांग रेजांगला, रेचीनला, वहां पर यहाँ पर अपनी इन चोटियों के ऊपर अपनी सेना को तैनात कर पाया। एक तरीके की स्ट्रेटेजिक पोजीशन मिल गई, जो पोजीशन चीन के पास 1962 के अंदर थी। यानी यहाँ पर अगर कभी भी ऑपरेशन करना हुआ, अगर सेना के प्रति यानी चीन के खिलाफ अगर कभी ऑपरेशन करना पड़ा, तो इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट पोजीशन है कि हम यहाँ पर ऑफेंसिव यानी आक्रामक एक ऑपरेशन चला सकते हैं। अब इसके चलते क्या हुआ, भारतीय सेना ने उत्तरी तट पर फिंगर्स जो फिंगर्स क्षेत्र है वहां पर चीनी सेना के ऊपर अपनी सेना और तैनात कर दी। इतना काम करने के बाद ही ये था कि चीन जो है, कहते हैं ना कि ऊंट पहाड़ के नीचे आया, वो वाली कंडीशन हो गई थी और चीन भारत के साथ बात करने के लिए वहां पर मजबूर हो गया था। और अब वहां पर जब बातें हुई तो दोनों सेनाओं को जो है पीछे हटना पड़ा था। उत्तरी तट से पीछे हटकर Pangong Tso के दक्षिण में चुसुल उप क्षेत्र में Kailash Range पर स्थित करने पर यह सहमत हुए थे दोनों के दोनों क्षेत्र, दोनों की दोनों सेनाएं। क्लियर? अब समझो जरा, अब ये जो फिंगर 8 से लेकर 20 किलोमीटर की, मैंने आपको बताया ना, फिंगर 8 से 20 किलोमीटर पूर्व में चलने पर यहाँ पर इसका निर्माण किया जा रहा है। यानी एक तरीके से देखा जाए तो वो अपने क्षेत्र में जो चीन ने अपने अंडर ले रखा है उस क्षेत्र के अंदर इस पुल का निर्माण कर रहा है। अब मैंने कहा ना कि भारत क्या कह रहा है कि भारत आ, फिंगर 8 तक अपना बताता है कि हमारा जो क्षेत्र है वो फिंगर 8 तक है। अब अरे चल रहा है, चल रहा है, ठीक है। फिंगर एरिया से झील, अब फिंगर एरिया किसको कहते हैं, मैंने आप लोगों को बताया कि जो झील के अंदर जो आपको ऐसी ऐसी आकृति दिख रही है ना, जो ये जो फिगर होता है इसी को फिगर कहा जाता है, फिंगर कहा जाता है, ठीक है। 8 फिंगर हैं ये, 135 किलोमीटर इसकी लंबाई है Pangong Tso lake की, और यहाँ पर 2/3 हिस्सा किसके पास है, वो चीन के पास है, 1/3 जो हिस्सा है वो भारत के पास है। देखिए झील के उत्तर और दक्षिण किनारे में कई संवेदनशील यानी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कब सामने आए थे, जब 2020 में आ, क्या हुआ था, 2020 में जो आपस में मुठभेड़ हुई थी तब ये जो पोजीशन है वो सामने निकल कर आई थी। फरवरी 2021 में भारत और चीन उत्तर और दक्षिण के तटों पर वापस बुलाने से पहले इस क्षेत्र पर काफी ज्यादा मोबिलाइजेशन देखा गया था। मतलब जब वापस बुला रहे थे सेना को, काफी ज्यादा यहाँ पर हलचल देखी गई थी। हलचल बोले तो यहाँ पर अपने टैंक तक तैनात कर दिए गए थे दोनों सेनाओं के द्वारा, टैंक तक आ गए थे, इतनी ज्यादा पोजीशन खराब हो गई थी। खैर लड़ाई वाले माहौल नहीं हुए थे आगे। अब ये जो पुल है वो आपने देखो ना खुरनाग, जैसे मैंने बताया खुरनाग के ईस्ट में मौजूद है यहाँ पर। अब ये क्या करेगा, ये अभी आगे आपको चले चल के पता चलेगा कि काफी ज्यादा 40 से 50 किलोमीटर का रास्ता जो ये कम करने वाला है। ऐतिहासिक रूप से ये जो चीज है 1958 में भारत के पास था खुरनाग फोर्ट, जो चीन ने अपने अंडर में ले लिया। खुरनाग फोर्ट, अरे खुरनाग फोर्ट से जो LAC है वो पश्चिम में पड़ता है। अब क्या होगा कि अपनी सेना को जल्दी से जल्दी यहाँ पर चीन जो है वो भेज पाएगा। मैंने कहा ना भारत 8 फिंगर तक दावा करता है और चीन जो है वो 4 फिंगर तक दावा करता है। एक्चुअल में ये कहते हैं कि हमारी जो एरिया है वो 2 फिंगर तक आता है। अब समझो जरा, ये जो पुल है खुरनाक और खुरनाक और ये रुडोक, इन दोनों के जो बीच में 180 किलोमीटर के जो लूप का है उसको काट देगा। जो पहले किया जा रहा था कि 200 किलोमीटर के रास्ता कम कर देगा, एक्चुअल में वो 40 से 50 किलोमीटर का रास्ता ही कम करेगा। अब देखिए यहाँ से घूम के आ रहे थे, इसमें रास्ता ज़्यादा लग रहा था, टाइम ज़्यादा लग रहा था, लेकिन यहाँ से अब सीधा आएंगे नया रास्ता तो इसमें टाइम कम लगेगा। ऐसा नहीं है कि 40 से 50 किलोमीटर का हो जाएगा, नहीं, 40 से 50 किलोमीटर का रास्ता कम करेगा। अब अगस्त 2020 में ये जो हुआ था ना कि मुठभेड़ हुई थी, अब यहाँ पर अपनी सेना को भेजने में देर हुई थी, अब यहाँ से वो जल्दी भेज पाएगा, इस करके ये चीज़ें की जा रही हैं। क्लियर हुआ? अब भारत के लिए क्या है, देखिए बना तो भले ही वो अपने क्षेत्र में रहा है, है तो भारत का ही क्षेत्र, वो भले ही अपने क्षेत्र में बना रहा है चीन, लेकिन भारत को भी अपनी ऑपरेशन यहाँ पर तेज करने होंगे। अब देखिए जो सड़कों का निर्माण हो रहा है, नई नई सड़कें जो वहाँ पर बनाई जा रही हैं, पुल निर्माण हो रहा है, नई बेस बनाए जा रहे हैं, हवाई पट्टी बनाई जा रही है, सड़कों का चौड़ा, उनको चौड़ा किया जा रहा है सड़कों को। तो ये हो तो भले ये पूर्वी क्षेत्र में नहीं हो रहा, पूर्वी लद्दाख के क्षेत्र में नहीं हो रहा, बल्कि ये जो भारत और चीन की जो सीमा है वो उसके साथ वो पूर्व में, मध्य में, पश्चिम में, हर जगह हो रहा है। खैर भारत भी यहाँ पीछे नहीं है, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन भी यहाँ पर बहुत मुस्तैदी से काम कर रहा है। भारत दुनिया की सबसे ऊंची सड़क यहाँ पर ही बनाई गई है ताकि भारत की सेना जल्दी से जल्दी यहाँ पर पहुंच पाए। तो दोनों देश जो हैं वो आपस में, अब ऐसा लग रहा है कि आने वाले टाइम में हालात सामान्य तो नहीं होने वाले, लेकिन ये स्थिति अभी बनी रहेगी। तो आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी आप प्लीज़ कृपया करके कमेंट करके बता सकते हैं। ज़्यादा पसंद आई है तो लाइक करें, वीडियो को सब्सक्राइब करें, और वीडियो को सब्सक्राइब नहीं, वीडियो को तो लाइक ही कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, और, और ज़्यादा ही पसंद आई है तो शेयर कर सकते हैं वीडियो को भी और चैनल को भी। और हाँ, इस वीडियो से रिलेटेड आप लोगों को पीडीएफ मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया मिलेगा। और इसका पीडीएफ का नहीं, टेलीग्राम का, क्या ही बोल रहा हूँ मैं, टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा आप लोगों को, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आप वहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर आप लोगों को पीडीएफ मिल जाएगी। और भी काफ़ी सारी चीज़ें आपको टेलीग्राम पर मिलती रहती हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.